जोहार, जहिन, बास्तों में क्या था कि 90 जो दिन का कोटा है वो पार हो गया था इसलिए लाइव हम लोग का कट हो गया था तो फिर से हम लोग लाइव में आये हैं क्योंकि बात अधूरी थी तो दुम्री उप्चुणाओं कर लेकर मैं एसपष्ट करना चाहूंगा जितने कि अपने परत्याशी हैं सब्सेपहले उनको सुघकामना है कि अपने डुम्री जनता है उनके विश्वाष पर खढ़ा होत्रे और जो भी एक ओने चाहिए वाजब दुम्री विदांसवाचेत्र रूहीं तो सबी प्रत्यासियों को हमारी बहुत सुघकामना है और खासकर उन्स दो माताğों को जhoot लोने अपने पत्यों को खोया है और चुनाओं में शिर्कत कर रही और उनको मेरा प्रणाम उनको मेरा नमन लीं अच्छे से चुनाओं में भागिदारी करेंरस उन्नें ध्यरत्तных सारी बस्तिवा वाहर सब्सक्राइब हैं कि अच्छे से चुनाओं में भाग ले और अपनी और से बहतर करें और हमने तो असपश्च का कि हमारी कोई प्लैनिंग नहीं है कोई रोड में नहीं है ना कोई हमारी योजना है असपश्च को लेकर हमारी कोई योजना नहीं है और साथी जितने भी युवां को थोड़ा सा आज पता नहीं है जारखंड के जो युवा है आप देख सकते थे माननिया रविंद्र कुमार पांडे पांच बार शांसर्द है माननिया राजेंद्र प्रशाद सिंग साइद हु यह वन व्यक्ति ने सोचल मेडिया में कभी उनकी अलोचना की रविंद्र कुमार पांडे जी जो पांट साल से शांसर्द रहे क्या उनके समुदा अथ्वा पिर जो भिहार मूलशत है क्या किसी नोंकी अलोचना की एक बात बताई नहीं किया माननिय राजेंद्र है जो कभजे में रहते हैं क्योंकि अनका मैक्सिम उटर था हमलोग अचीज आपकी सम्झाव शुनाव हम धूंख दूसरे के गैं चूनाव तक जो निद्हायक हो लेकिन मेरे हिसाब दलगा कि उचित नहीं है अगर कोई आया है प्रिचार के लिए किसी पार्टी विशेज का गड़ ही क्यों ना हो उन्हें अपनी बातों को रखने का अफसर दें यह चीजिए हमें मानने रविंद्र कुपार पांडे और श्वर्गिये माननी राजिंदर परचार सिंग का जीवान रहा चुनाव का उससे अब सीख सकते हैं कभी उनका एक पुड़ा पचीस साल को राजितिक केरियर रहा लेकिन उनके लोगों ने कभी उनको टिका टिकनी नहीं किया इस चीज में एक भी टिकनी दिखा ये सोचल मेडिया में जो उनके लोगों ने उनके खिलाप या उनके विरोध में लिखा ये चीज तो हमें सीखनी होगी आलो चाहिए क्या इसी बात चुनाव है पॉलिटिक से तो हम एक दूसरे से हासा मत होंगे एक उसरी की वीचारधाराओं का क लुटिक से तो हमें रही है कि घयर जारधार ने रहैं या फिर के उनके भाडर रहें या फिर उनके पर बोडर रहें या पिल विख उनके साब्गों नहीं कहा यह चीज आपको सीखना होगा, खासकर मैं जारखंड के लोगों से कहना चाहूं कर दुम्री उप्चुनाव को लेखा अलोचना, विरोध, अहसामती यह चलता रहता है, चलना भी चाहिए, लोगतंत्र में अहसामती होना चाहिए, अलोचनाय होनी चाहिए, प्रिचारिक हो इस परकार से क्रिद्ट ना करेंगे और एक मामला बहुत गरम चल रहा है कि कोई साथ ही है जो आंदोलन कारी है और धरकन मुक्ति मोर्चा मारणी मुख्यमंत्री के मंच पर पहुंच गए अश्यर्ट सबको होगा कि सभी ने अपनी पहचान बनाई है मदंदा बिल्कुल हर तरह का अंदोलन चाहिए समयधानी का अंदोलन हो या पिर हमारे हर अंदोलन का हमारा शमर्थन है उसको लेकर अंदर खाने रंडितियां है निश्चाही आपको बहतर रिजल्ट मिलेगा तो जहसे बाते सरकार के विपक्स में आप बोलकर सरकार के विपक्स में आप आंदोलन करके राची तक पद्यात्रा करके या फिरे मानोसर इंकला में खड़ा होकर अपनी पहचान बनाई है और पिर सब्सक्तर के साथ आप चले जाएगग तो थरह अस्यपत हो गाई लेकं कहitated क सब्सक्राइब करना चाहिएn हम सब्सक्राइब जो सब्सक्राइब अभी बहुत सारा समय के साथ बेचारी कुछ तुर्टियां उत्रपन हुई वह सो भावी के मानों जिवन में चलती रहती हैं तो उनका संगठन हुए किसी अलग संगठन से उनका संबंद है उस सक्स का जिरोने सरकार को शमर्थन किया उस से हमारे संगठन जे बी केसस का किसे भी परकार का कोई संबंद नहीं है इस बात का भ्यान रखेंगे चुकि ये बात मार्केट में आ रही है तो असपष्ट बताना चाहूंगा उस साथी का हमारे से, हमारे साथियों से, हमारे संगटन से किसी भी परकार का कोई संबंद नहीं है, वो उनका अपनी विचार है, और हाँ, उसके जेबी किसम बहुत सारे से साथी हैं, जे दो जार चोभी साथी आते कहीं जा सकते हैं, आप अपर बात को हम लोग टिक हैं हम लोग डटे हैं और हम लोग अडिग होकर किस मैदान पर इस रन्षेत्र पर बने रहेंगे बाकि पुना दोराइंगे उस साथी से अंदरोड कारी साथी से हमारा प्रवास्ता नहीं है बलकि उस वह साथी का और एक कारनामा था जब वह लोग अंदरों बहुत ठीक ठाग चला था लोग आई तक उस चीज को नहीं जानते हैं एक इस तारीक को भी पद्यात्रा में गए थे और हमको लगता है पहला कारी कराम था जिसका कोई डायरी मेंटर्स नहीं पहले हम लोग का सत्रों तारीक को दामदर नदी के उपर मिटिंग है तब ही अचनक चार दिन बाद वे लोग सिर्फ सोचल मीडिया में अपना बयान बाजी करते हुए पद्यात्रा में चले और वह साथी जो अज सरकार के साथ है वह उस अंद्रण में गए थे जो पद्यात्रा निकली थी जो बिना पूछे बिना कहे बस चार-पांच लोगों के राई से उसमें वह साथी भी थे हैं तो जैर सी बाते उन्होंने शुरू में भी ऐसा परियास किया है और आज भी वह उनकी अपनी नीजी वीचार धारा है लेकिन फिलाल हमारा उस साथी से उस भाई से कोई संबंद राजनीतिक संबंद नहीं है बाकि मानवता के नाते दोस्ती अरिवनाते भेंट मुलाकात चाइब वह अलग विशे है कभी हो सकता है और लेकिन त्राजनीतिक संबंद और फिलाल बेचारी संबंद किसी परकारतों से नहीं है वह अलग संगठन के हैं हमारा संगठन जेवी किससे और जेवी किससे उस आंदरोणकारी के पे अमन नहीं है इस बात का ध्यान रखेंगे जोहार जाठन जय जाठन